फिर से आगे आ है कोरोना, घर पर रहने में ही है सब की भलाई, अब आपको मेडिकल स्टोर पर लंबी लाइन में नहीं लगना, बिग ब्लिस लेकर आएगा, दस मिनट में आपके घर पर दवाई, बिग ब्लिस खुशियों की अपनी दुकान नमस्कार, आप देख रहे हैं, मारके टाइम स्टीवी, मैं हूँ आपके साथ शालनी शिर्वास्तव, रुक करते हैं, बड़ी खबर का वानी जी मंतरवाले ने कहा है कि भारत मिस्ट यानि एजिप्ट को गेहूं का निर्याद शुरू करने के लिए अंतिम दौर की बातचीत कर रहा है, जबकि चीन, तुर्की और इरान जैसे देशों के साथ गेहूं के निर्याद के लिए बातचीत चल लग है एक अधिकारिक बेयान के मुताविक भारत का गेहू निर्याद अप्रेल जन्वली 2021 के दौरान बढ़कर 1.74 अरव अमेरिकी डॉलर हो गया है, जो इससे पिछले साल की समानवदी में 34.02 अमेरिकी डॉलर का था, मंतरवाले ने कहा है कि क्रिशी और प्रसंस्कृत खादे उ उक्रेन संगर्ष की वज़े से ग्लोबल आपूर्टी श्रंकला व्यवधानों के चलते बड़े खपत भेजने की शमता है, बैटक में रेलवे ने अतिरिक्त गेहू परिवहन की किसी भी ततकाल मांग को पूरा करने के लिए प्रयाप्त रेक उप्लप्त कराने का बंदरगा अधिकारियों से गेहू के निर्याद के लिए समर्पिर टर्मिनलों की संक्या बढ़ाने को कहा गया है, भारत से गेहू निर्याद मुख्य रूप से पड़ोसी देशों में होता है, जिससे बंदर बांगला देश की सबसे बड़ी हिस्सेदारी है, इसके अलाव देश ने यमन, अफगानिस्तान, कतर और इंडोनेशिय जैसे नए गेहू के बजारों में प्रवेश भी किया है, एपिडा के अध्यक्ष नहीं कहा है कि हम राज सरकारों और निर्यात को किसान उतपादक संगठनों, ट्रांसपोर्टरों जैसे हित धारकों के सयोग से गेह गेहू के निर्यात को बढ़ावाद देने के लिए मुलिश श्रंकला के निर्यान पर जोर दे रहे हैं, वेश्विक्सतर पर गेहू निर्यात में भारत की हिस्सेदारी एक प्रतीशत से भी कम है, हाला कि इसका हिस्सा 2016 में 0.1% से बढ़कर 2020 में 0.5% हो गया है, तो ये थी की एजिप्ट को भी गेहू निर्यात अब भारत करेगा, चीन, तुर्की और इरान जैसे देशों के साथ गेहू के निर्यात के लिए जो वो है बात अभी चल रही है, तो अभी के लिए बस इतना है और बड़ी खबरों के लिए आप बने रहेंगे मार्के टाइम्स टीवी के साथ मुझे दीजे इजाज़त नमस्कार, शादी का सीजन है, शौपिंग भी करनी है और कोरुना का भी डर है, ऐसे में आपको घबनानी की ज़रुद बिल्कुल भी नहीं, बिग ब्लिस है आपके साथ, अभी डाउनलोड करें बिग ब्लिस एप और सिर्फ 10 मिनट में प करी दू का.